बुंदेलखंड उत्तर प्रदेश के महान सूफी हजरत बाबा हकीम निजामी रहमतुल्लाह अलैह कमहरिया शरीफ मौधा के इकसठवें उर्स मुबारक मौके पर उनके चाहने वाले मसूद भाई एंड ग्रुप के जानिब से ईदगाह फरीदनगर में दिन रविवार को आम लंगर का एहतमाम किया गया, जिसमें बाबा के चाहने वालों और अकीदतमंदों ने भारी संख्या में शिरकत की। कहा जाता है कि bhilai इस्पात संयंत्र की स्थापना के समय बाबा की दुआओं से मौधा के बारह गाँव से लोग bhilai durg व रायपुर आए और सफल हुए। उनके उर्स में देश विदेश से लोग आते हैं और उनके फैजान से मालामाल होते हैं। इसी सिलसिले को लगातार तीसरे वर्ष भी जारी रखते हुए आम लंगर का एहतमाम यहाँ पर किया गया, जिसमें औरतों के लिए भी अलग से विशेष व्यवस्था बनाई गई थी। इस प्रोग्राम में शामिल होकर ट्विन सिटी के लोग फायज़याब हुए।
बाबा निजामी के नाम से बुंदेलखंड के सूफी संत हैं, मशहूर संत हैं, उनकी याद में उर्स हुआ अभी 21 तारीख से लेकर 24 तारीख तक। उसी के उपलक्ष्य में यहाँ पर आम लंगर कराया जा रहा है। जी हाँ, ये लंगर में बहुत दूर दूर के लोग शरीक हुए हैं। लगभग ये मान के चलिए कि दो तीन तीन हज़ार आदमी के आसपास तो आए ही हो गए हैं, लगभग आए होंगे यहाँ पे।
चार से पाँच हज़ार आदमी का इंतज़ाम रहता है यहाँ।
बेहद पुरनूर मौका है ये हमारे उत्तर प्रदेश की सरजमी पर बुंदेलखंड के महाराजा हकीम बाबा निजामी रहमतुल्लाह अलैह का इकसठवां उर्स जो वहाँ पर हो रहा है, उसी के सिलसिले में हमारे मसूद भाई और हमारे उनके तमाम दोस्त अहबाब की जानिब से यहाँ पे तीसरा साल जो है लंगर, आम लंगर का अहतमाम किया गया है। और उनकी फजीलत तो पूरे मौदाहा के अलावा तमाम उत्तर प्रदेश की सरजमी के लोग जानते हैं और उन्हीं की दुआओं से आज यहाँ जो मौदाहा समाज और उसके साथ साथ और भी समाज जो है फलीभूत है, काफ़ी तरक्की में है। तो उनके चाहने वालों की जानिब से जो है ये यहाँ पे लंगर का अहतमाम किया कि जिसमें मर्द और औरतों का भरपूर इंतज़ाम था।